इस से पहले वीडियो में हमने code.org इस वेबसाइट पर code studio इस section में पहले और दूसरे कोर्स के बारे में जानकरी लेंगे इस वेबसाइट पर यहाँ सारे कोर्स विनामुल्य है code studio के इस तीसरे कोर्स के कुल 21 स्टेज़स है और हर एक स्टेज में कई लेवल्स है इन स्टेज़स के अंदर कुछ स्टेज़स को unplugged activity कहा जाता है इन्हें देखने के लिए आपको उस कोर्स के पेज पर जाके वहाँ से इन्हें open करना होता है तीसरे कोर्स में हमें programming के अंदर functions, conditional statements और nested loops के बारे में जानकरी मिलती है ये सारे लेवल्स काफी आसान है मगर फिर भी अगर आपको किसी लेवल के code को पूरा करने में अगर दिक्कत महसुस हो तो आप मेरे website पर जाएं और वहाँ पर programming courses पर click करें इसमें course 3 के नीचे देखें यहाँ पर आपको इस course के सारे लेवल्स के solutions दिखाई देंगे हर एक stage के solution के लिए एक अलग page है इस page पर आपको उस stage के हर एक level के images और level को पूरा करने के लिए जरूरी coding भी यहाँ पर दिया हुआ है तो छोटे बच्चों के लिए और उन सभी के लिए जिनको programming के बारे में शुरूराती जानकारी चाहिए उनके लिए यह courses बहुत ही आसान और मनुरंजक रूप में बताए गए हैं तो आप इन्हें जरूर पूरा कीजिए तो अब हम आज यहीं रुकते हैं अगले वीडियो में हम चौथे कोर्स के बारे में जानकरी लेंगे